मीन रासी वालों का आजे का रासी फल यणे की 27 जून 2020 का रासी फल तो नमशकार मित्रों आईए आजे के बेडियों की सुरुआत करते हैं तो सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 27 जून 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है सब्तमी नक्छत्र है पुर्बा फालगुनी पक्छ है सुक्ल पक्छ और दिन है सनी बारे आज के दिन सुर्य उद्य हो रहा है पंच बज के पचीस मिनट में और सुर्यास्त है साथ बज के बाईस मिनट में रितू है वर्षा और आज का दिन काल है 13 घंटे 57 मिनट 24 सेकेंड का महिना है आसाड है और आज के दिन सुभ समय सुरू होता है 11 बज के 56 मिनट एम से 12 बज के 55 मिनट पी एम तक और असुभ काल सुरू होता है 5 बज के 25 मिनट एम से 7 बज के 17 मिनट एम तक और राहु काल सुरू होता है 8 बज के 54 मिनट एम से 10 बज के 49 मिनट एम तक और दिसा सूल है पूरब दिसा की ओर तो मित्रों ये था आज के दिन का पंचांग वेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें लेकिन उस से पहले इस वेडियो को आप लाइक करदें इस चैनल को आप सबस्क्राइब करदें और वेडियो के नीचे जै सनी देब कमेंट करदें तो हम अब आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके आज के दिन के धन संपत्ती के बारे में मित्रों पैसों के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानने से बहुत ज्यादा नीचे है आज के दिन आपके पास जो पैसे आएंगे उन पैसों को बचा कर रखने में आपको दिक्कतों का स वैसे अगर आपके स्वास्त की बात की जाए तो स्वास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जियादा बहुतर और शांदार रहेगा आज के दिन अपने मन में आप नकारातमक भावनाओं को जगह बिलकुल भी न दें आज के दिन अपने मन को आप साफ रखने का प्रयास करें क्योंकि अगर आप ऐसा कर पाते हैं आपके मन में किसी भी विक्ती के लिए नकारातमक भाते नहीं रहती हैं तो मानसिक तौर पे आप काफी जयादा मजबूत होंगे और आपके श्वास्त में कहीं कोई शमस्या कहीं कोई बाधा नहीं होगी इसके बाद है आपका प्रेम शम्बंध मित्रों प्रेम शम्बंध के दृष्टी कोन से आपका शमय सामाणने तोर पे सही रहने वाला है आज के दिन अगर अपने प्डेमी या अपनी प्डेमिका से आप मुलाकात करते हो तो आपका प्रेम शंबंध शामाणने होने के बाबजूद बहुत ज्यादा बेहतर और शांदार हो जाएगा और आपके प्रेम शंबंध में कहीं कोई शमस्या कहीं कोई परेसानी नहीं तो पाडिवाडिक जीवन के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानने से बहुत ज्यादा नीचे है आज के दिन आपके घर पड़िवार में किसी विक्ती के वजह से आपको दिक्कतों का शामना करना पड़ेगा आपके घर पड़िवार में किसी विक्ती से आज के दिन आपको बिरोध का शामना करना पड़ेगा लेकिन आज के दिन अगर आपके घर पड़िवार में कोई विक्ती आपका बिरोध करता है तो उन चीजों को आप इगनौर करें नजर अंदाज करें अन्य था आपके घर पड़िवार का माहौल खराब हो जाएगा इसके बाद है आपका कामकाज तो कामकाज के दृष्टी कोन से आपका शमय सामाने तोर पे सही रहने वाला है आज के दिन अपने कामकाज में अपने काड़े छित्र में अगर आप कोई पड़िवर्तन करते हैं कोई बदलाब करते हैं तो यह पड़िवर्तन यह बदलाब आप याद रखें आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है हरा और फिरोजी भग्यशाली अंक है आपके लिए आठ यनी की इट इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बहतर और शांदार होगा मित्रों उपाई बहुत सामाननी है आज के दिन आप गडीब लोगों की शहायता करें पूरे मन से पूरे आस्था से पूरे एकाग्रता के शाथ आपका समय सांदार हो जाएगा और कहीं कोई शमस्या नहीं होगी तो इस बेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें बेडियो को आप हर जगह सेयर कर दें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए बेडियो में धन्यवाद राधे राधे